नमस्कार, मैं आलोक सिंह आज आप लोगों के साथ एक अगला चैप्टर opioid Analgesic के बारे में कुछ जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने स्टडी किया कि non steroidal anti inflammatory drugs क्या होता है, उसका क्या फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है, उसका क्या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। वहीं पर हम लोगों ने ये स्टडी किया था कि एनाल्जेसिक्स ड्रग को हम लोग दो ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं। एक को हम लोग कहेंगे non steroidal anti inflammatory drugs या Analgesic एंटीपायरेटिक ड्रग्स, और दूसरे को हम लोग कहते हैं that is the opioid analgesic. जो हमारी non steroidal anti inflammatory drugs थी उनका यूज हम लोग सोमैटिक pain को कंट्रोल या ट्रीट करने के लिए करते थे, जबकि जो opioid Analgesic है इसका यूज हम लोग विसरल pain को कंट्रोल करने के लिए करते हैं। अब यहाँ पे प्रश्न है कि सोमैटिक pain क्या होता है और विसरल pain क्या होता है। इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल स्टडी कर लिया था in chapter non steroidal anti inflammatory drugs. फिर भी अभी हम लोग इसको थोड़ा सा रिवाइज करते हैं। विसरल pain का मतलब हुआ कि वैसा pain जो हमारे बॉडी के इंटरनल ऑर्गन के अंदर हो रहा हो, जो pain डल इन नेचर हो, और ये लोकेट करना कि ये बॉडी के किस ऑर्गन में pain हो रहा हो थोड़ा सा मुश्किल काम हो, तब हम ऐसे pain को कहते हैं it is the visceral pain. और इस विसरल pain के ट्रीटमेंट के लिए हम जिस Analgesic का यूज करते हैं उस Analgesic को हम लोग कहते हैं it is the opioid analgesic या it is the narcotic analgesic. आइए आज हम लोग इसी opioid analgesic and narcotic analgesic के बारे में कुछ जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा हम लोग रुकते हैं, इस टॉपिक को आगे बढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा अपने टॉपिक से हम डेविएट होते हैं। हम सभी जानते हैं कि जो डॉक्टर्स हैं या जो फिजिशियंस हैं वो अपने पेशेंट्स को एडवाइस देते हैं कि हर आदमी को मॉर्निंग आवर्स में सुबह के समय सैर जरूर करना चाहिए और कम से कम 30 मिनट्स ब्रिस्क वॉकिंग करनी चाहिए।
और जो पर्सन 30 मिनट्स ब्रिस्क वॉकिंग करते हैं वो ऐसा महसूस करते हैं कि उनका जो मूड है वो मूड एलिवेटेड है, उनका मूड बूस्ट हो गया, या उनको जो फीलिंग है वो फीलिंग उनकी इम्प्रूव हो गई, या उनके अंदर जो स्ट्रेस था वो स्ट्रेस कम हो गया, थकावट कम महसूस करते हैं और वो पूरे दिन अपने आप को तरोताज़ा महसूस करते हैं। यदि कोई डिप्रेशन का सिम्टम है तो वो डिप्रेशन का सिम्टम भी इस मॉर्निंग वॉक से कंट्रोल हो जाता है। या कोई डिप्रेशन होने वाली है, डिप्रेशन का सिम्टम अपीयर होने वाला है, तो वो भी इस मॉर्निंग वॉक से कंट्रोल हो जाता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं मॉर्निंग वॉक के। ये बेनिफिट्स क्यों है? यदि आपसे पूछा जाए कि ऐसा क्यों मॉर्निंग वॉक हमारे सेहत के लिए क्यों अच्छा है, स्पेशली हमारे मूड के लिए क्यों अच्छा है, हम क्यों पूरे दिन अपने आप को तरोताज़ा महसूस करते हैं after brisk walking in morning, आपका जवाब होगा कि मॉर्निंग आवर में पॉल्यूशन फ्री एयर है, हमें सफिशिएंट ऑक्सीजन बॉडी को मिल रहा है और उससे हमारी बॉडी रिजुवनेट हो गई और हम चार्ज्ड हो गए और हमारा पूरा दिन तरोताज़ा हुआ और हम अपने काम को अच्छी तरह से परफॉर्म करेंगे। लेकिन जो पर्सन हैबिचुअल मॉर्निंग वॉकिंग करते हैं, डेली मॉर्निंग वॉकिंग करते हैं और किसी कारण से उनका मॉर्निंग वॉक नहीं हो पाया तो वो पूरे दिन डिप्रेस महसूस करते हैं। उन पूरे दिन अपने आप को अपने वर्क पे कंसंट्रेट नहीं कर पाते, उन्हें ऐसा लगता है कुछ मिसिंग है। अब देखिए, पहला क्या था कि हमने मॉर्निंग वॉक किया, हमारा मूड एलिवेट हो गया, अच्छी बात है। हम जब मॉर्निंग वॉक नहीं कर रहे हैं तो हमारा मूड नॉर्मल रहना चाहिए था, लेकिन वहाँ पे नॉर्मल नहीं है। हम अपने आप को इरिटेट महसूस करते हैं, हम अपने वर्क में कंसंट्रेट नहीं कर पाते, हम नॉर्मल फंक्शन या नॉर्मल बिहेवियर, अ, एडॉप्ट नहीं कर पाते यदि हमारा वॉकिंग किसी दिन मिस हो गई। ऐसा क्यों होता है? उसका एक कारण है कि जब हम मॉर्निंग वॉक करते हैं या कोई भी फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, अपने बॉडी को हम hard work, physical hard work करते हैं, उस कंडीशन में हमारे बॉडी के द्वारा कुछ केमिकल्स सिक्रीट की जाती हैं और वो केमिकल हमारे सीएनएस को, हमारे ब्रेन को स्टिमुलेट करती हैं और हम अपने आप को फ्रेश महसूस करते हैं।
इस केमिकल में बहुत सारे ऐसे केमिकल्स हैं जो केमिकल आफ्टर हार्ड वर्किंग या आफ्टर ब्रिस्क वॉकिंग या आफ्टर फिजिकल एक्सरसाइज हमारी बॉडी के द्वारा प्रोड्यूस होती हैं और वो एक हमें सेटिस्फैक्शन की फीलिंग देती हैं, हमारी मूड एलिवेट करवाती हैं। बहुत सारे ऐसे केमिकल हैं, उनमें से एक केमिकल का हम एग्जाम्पल ले रहे हैं जिसे हम लोग कहते हैं इट इज़ द एंडोर्फिन। क्या नाम हो गया? It is endorphin. Endorphin दो वर्ड के मिलने से बना है, एक को हम लोग कहते हैं एंडो और दूसरे को हम लोग कहते हैं orphin. Endo and orphin. Endo word simple कहाँ से आ गया? एंडोजीनियस मीन्स हमारे बॉडी के अंदर का कोई सिस्टम है तो हमने उसका एंडोजीनियस सिस्टम है तो हमने इसका नाम दिया एंडो। और जो दूसरा वर्ड है दैट इज द ऑर्फिन, वो लिंक हमारा किससे है? That is the morphine. Means कि हमारे बॉडी के अंदर से हमारी बॉडी morphine को सिक्रीट करती हैं, morphine जैसा केमिकल सिक्रीट करती हैं, जिस केमिकल का बायोलॉजिकल इफेक्ट वैसा ही होगा जैसा कि morphine का होता है, और हम उस केमिकल का हमने क्या नाम रखा? It is the endorphin. मतलब क्या हुआ कि जो मॉर्निंग वॉकिंग करते हैं वो एडिक्ट हो गए, उनके अंदर एडिक्शन आ गया। जिस तरह से अफीम खाने वाले, Opium खाने वाले का नशा होता है, उसी तरह से जो मॉर्निंग वॉक करते हैं, जो फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, जो विगरस एक्सरसाइज करते हैं, जो हार्ड वर्क करते हैं, उनके अंदर भी एक नशा होता है काम करने का, और वो नशा किसके चलते हो रहा है? That is the endorphin. जब वो हार्ड वर्क नहीं करेंगे, विगरस एक्सरसाइज नहीं करेंगे, ब्रिस्क वॉकिंग नहीं करेंगे, उस समय उनकी बॉडी में एंडोर्फिन की डेफिशिएंसी हो जाएगी, और जब एंडोर्फिन की डेफिशिएंसी हो जाएगी तो वो अनईजीनेस फील करेंगे। अपने काम में, डे टू डे वर्क में वो अपने आप को कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे। और ऐसी बहुत सारी केमिकल हमारे बॉडी के द्वारा सिक्रीट होती हैं जो हमारे सीएनएस को स्टिमुलेट करती हैं और जिनका बायोलॉजिकल इफेक्ट वैसा ही होता है जैसा कि morphine का फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट होगा। और इसके लिए हम लोगों ने एक वर्ड यूज़ करते हैं, एक वर्ड रिकमेंड किया गया है जिसे कहते हैं हम लोग ओपियोपेप्टाइन। मीन्स वैसा केमिकल जिसका बिहेवियर, फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट या बायोलॉजिकल इफेक्ट Opium की तरह हो और हमारे बॉडी के अंदर ही वो प्रोड्यूस हो रहा हो, तब हम उसे कहते हैं इट इज द ओपियोपेप्टाइंस। तो मतलब क्या हुआ कि जो Opioids हैं, जो Opium है, जो अफीम है, जैसा इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं वैसा इफेक्ट हमारे बॉडी के अंदर के केमिकल भी प्रोड्यूस होता है और वो भी वो इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा।
तो आइए अब हम लोग अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं, that is the opioid analgesic. इस चैप्टर को समझने से पहले कुछ डेफिनेशंस हैं, उन डेफिनेशंस को जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या होता है। हम यहाँ पे डेफिनेशन इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि ये टर्म्स एक दूसरे से रिलेटेड है और कंफ्यूजिंग है। जैसे एक वर्ड है दैट इज द Opium, दूसरा वर्ड है दैट इज द ओपिऑइड और तीसरा वर्ड है that is the opiate. Means opium, opioid and opiate. अब इन तीनों में क्या फर्क है, किसे हम Opium कहेंगे, किसे हम ओपिऑइड कहेंगे और किसे हम ओपिएट कहेंगे। सबसे पहला आया हमारा Opium. Opium क्या है? यह एक प्लांट है जिसको हम लोग Opium पॉपी भी कहते हैं, या हम कह सकते हैं उसका botanical name it is the Papaver somniferum. Papaver somniferum, Papaver somniferum क्या हो गया? Opium प्लांट का बॉटनिकल नेम हो गया। तो Opium को यदि डिफाइन करना हो तो क्या हो गया Opium की डेफिनेशन कि Opium क्या हो गया कि it is a natural opium poppy that has resinous juice, means उसका जो जूस है वो रेजिन की तरह है और उसके अंदर मोर देन 20 अल्कलॉइड्स पाई जाती हैं। मीन्स जो Opium प्लांट है उस Opium प्लांट का बॉटनिकल नेम हो गया पैपेवर सोमनीफेरम और उसकी जो जूस होगा उस जूस को हम लोग क्या कहेंगे, इट इज द Opium. और उस Opium के अंदर that is the resinous juice of the Papaver somniferum, उसके अंदर जो केमिकल होगा that will be alkaloidal in nature और मोर देन 20 अल्कलॉइड्स उस रेजिनस जूस के अंदर पाई जाती हैं और उस रेजिनस जूस का हम लोग क्या नाम देते हैं, इट इज Opium. जो केमिकल्स हैं, जो मोस्ट कॉमनली केमिकल जो हमारे इस pharmacology में यूज होती हैं एज ए मेडिसिनल, तो वो केमिकल कुछ नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे morphine, codeine, thebaine, papaverine and noscapine. ये सारे वर्ड आप लोग ने फर्स्ट ईयर में या आपने जब फार्माकोग्नोसी स्टडी किया होगा वहाँ पर ये सारे वर्ड पढ़ाया गया होगा कि Opium प्लांट के अंदर जो एक्टिव कंस्टिट्यूएंट्स हैं, जो मेन एक्टिव कंस्टिट्यूएंट हैं, these are morphine, codeine, thebaine, papaverine and noscapine. और ये जो केमिकल्स हैं, ये जो कंपाउंड्स हैं, इनका यूज हम लोग pharmacology में भी करते हैं एज ए Medicine. तो हम लोग जान गए Opium क्या है। Opium is the resinous juice of the somni Papaver somniferum plant. दूसरा वर्ड हमारा है दैट इज द ओपिऑइड।
ओपिऑइड का मतलब हो गया कि कोई भी कंपाउंड, वो कंपाउंड नेचुरल हो या वो कंपाउंड सिंथेटिक हो, और जिसका फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट Opium के जैसा हो या morphine के जैसा हो, उन केमिकल कंपाउंड को हम लोग कहेंगे these are opioids. यहाँ पे क्या कहा जा रहा है? नेचुरल और synthetic compounds having pharmacological effect similar to opium and morphine, then that compounds are called opioids. तीसरा वर्ड हमारा आ गया दैट इज द ओपिएट। कि ओपिएट हम किसे कहेंगे? वैसा ड्रग जो ड्रग Opium प्लांट से मिल रहा हो, या वैसा ड्रग जो Opium प्लांट से मिले हुए ड्रग का सेमी सिंथेटिक। थर्ड डेफिनेशन है दैट इज द ओपिएट। कि ओपिएट को हम कैसे डिफाइन करेंगे? Any drugs obtained from the opium poppy और any drugs, any semi synthetic compound derived from the drugs obtained from opium poppy, उस सेमी सिंथेटिक कंपाउंड को या उस ड्रग को हम लोग क्या नाम देंगे? इट इज द ओपिएट। अब देखिए ओपिऑइड और ओपिएट में क्या फर्क हो गया, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। ओपिऑइड में हम क्या करें? नेचुरल कंपाउंड, और ओपिएट में भी क्या करें कि obtain from the poppy, means जो पॉपी से मिल रहा है वो भी एक नेचुरल कंपाउंड है, लेकिन हम उसको हम लोग ओपिऑइड में भी रख रहे हैं और ओपिएट में भी रख रहे हैं। जब ओपिऑइड का हम लोग नेचुरल कंपाउंड वर्ड यूज कर रहे हैं, उसका मतलब क्या हो गया कि जरूरी नहीं है कि वो morphine वाला स्ट्रक्चर सिर्फ हमें Opium प्लांट से ही मिल रहा हो। जैसे अभी हम लोगों ने पीछे स्टडी किया एंडोर्फिन, कि हमारे बॉडी के अंदर एंडोर्फिन डेवलप होती है, तो एंडोर्फिन क्या हो गया? Endorphin is a natural compound जिसका morphine के जैसा फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है, तब हम इस एंडोर्फिन को क्या कहेंगे? इट इज द ओपिऑइड। लेकिन यदि वही ओपिऑइड किससे मिल रहा हो? पॉपी प्लांट से मिल रहा हो, तब हम उस ओपिऑइड को क्या नाम देंगे? इट इज ओपिएट। या उस कंपाउंड को हम लोगों ने थोड़ा सा केमिकल मॉडिफिकेशन किया, Opiates जो, जो हमारी पॉपी प्लांट के एक्टिव कंस्टिट्यूएंट्स हैं उनको हमने थोड़ा सा मॉडिफाई किया और एक कोई नया सेमी सिंथेटिक कंपाउंड डेवलप किया जिसका फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट morphine के जैसा या Opium के जैसा होगा, तब हम उस कंपाउंड को क्या कहेंगे? इट इज ए ओपिएट। तो इस तरह से हम लोगों ने जाना डेफिनेशन कि Opium किसे कहेंगे, ओपिऑइड किसे कहेंगे और ओपिएट किसे कहेंगे।
अब ये जो opioids हैं, ये opioids हमारे बॉडी के ऊपर फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं। और वो कैसे प्रोड्यूस करेंगे कि हमारे बॉडी में कुछ receptors पाई जाएंगे और उन रिसेप्टर के साथ ये ओपिऑइड कंबाइन करेंगे और कंबाइन करने के बाद, बाइंड करने के बाद इनका फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट प्रोड्यूस होगा। वो receptors कौन-कौन से हैं, उनका फोर पार्ट में, फोर टाइप में डिवाइड किया गया है। उनका नाम है mu receptor, kappa receptor, sigma receptor and delta receptor. Mu, kappa, sigma and delta receptor. अब उस ओपिऑइड का क्या फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट होगा वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि ओपिऑइड किस रिसेप्टर के साथ कंबाइन कर रहा है। उस ओपिऑइड का जो फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है उसकी क्या पोटेंसी होगी वो भी इस बात पर डिपेंड करेगा कि वो ओपिऑइड किस रिसेप्टर से यूनाइट हो रहा है, किस रिसेप्टर के साथ वो कंबाइन हो रहा है, किस रिसेप्टर के साथ वो बाइंड हो रहा है। मीन्स opioids के जो फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है और जो उसका पोटेंसी है वो किसके द्वारा डिसाइड किया जाएगा, by the opioid receptors with whom the opioids will combined और बाइंड। इसके पोटेंसी के आधार पे हम opioids को थ्री कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक को कहेंगे opioid agonist, दूसरे कहेंगे पार्शियल एगोनिस्ट और तीसरे कैटेगरी को कहेंगे that is the antagonist. Suppose करें कोई ऐसा ओपिऑइड है जिसका फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट और morphine का फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट सिमिलर हो, तब हम उस ओपिऑइड को कहेंगे it is the opioid agonist. यदि सपोज करें कोई ऐसा ओपिऑइड है जिसका कुछ इफेक्ट है, जो फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है वो हमारे morphine के फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट के साथ मैच हो रहा है, सारी के सारे इफेक्ट को मैच नहीं हो रहा है, कुछ फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट के साथ मैच हो रहा है, तब हम उस तरह के ओपिऑइड का नाम देंगे it is the partial opioid. और वैसा ओपिऑइड जो morphine के फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट को ब्लॉक कर दे, मींस morphine के जितने भी फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट हैं उन सभी इफेक्ट को ब्लॉक कर दे। और कैसे ब्लॉक करे, तो by combining with the opioid receptor, तब हम उस तरह के रिसेप्टर का, उस तरह के ओपिऑइड को कहेंगे it is the antagonist. Means कि opioid will produce action in our body by combining with the mu receptor, kappa receptor, sigma receptor और delta receptor. These are the opioid receptors, and depending upon their potency, the, these opioids are divided into the three classes: opioid agonist, partial agonist and antagonist.
अब ये इनका डिटेल, इनके अंदर कौन-कौन से ड्रग आएंगे और उनका क्या फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट होगा, उसको हम लोग बाद में स्टडी करेंगे। आज हम लोग सिर्फ इस बात पे कंसंट्रेट करेंगे कि जो opioid receptors हैं वो opioid receptors क्या होती हैं। अब ये जो opioid receptors हैं, ये opioid receptors हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट में पाई जाती हैं, लेकिन मेनली ये सेंट्रल nervous system में पाई जाएंगी। इसके अलावा जो नर्व सेल्स हैं, नर्व सेल्स की जो एंडिंग्स हैं, उन नर्व सेल्स में भी ये पाई जाती हैं। और जो जी I T हैं, उन जी I T के स्पेशली जो स्टमक है, उस स्टमक के अंदर भी ये receptors पाई जाती हैं। अब ये जो receptors हैं, इन receptors का फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट इस बात पर डिपेंड करेगा कि वो किस एरिया में पाया जाता है। अब सपोज करें कि हम ब्रेन की बात करते हैं, तो ब्रेन के अंदर ये जो हमारे opioid receptors हैं, मेनली spinal cord में, स्टेम सेल्स के अंदर, hypothalamus, thalamus and limbic lobe, ये जो फाइव पार्ट्स हैं, इन फाइव पार्ट्स में ये कॉन्सेंट्रेट होते हैं। ये म्यू receptors इन पार्ट्स में पाई जाती हैं और इनका फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट इस बात पर डिपेंड करता है कि वो, अ, opioid receptor brain के किस एरिया में है। फॉर एग्जाम्पल, यदि वो opioid receptor थैलेमस के अंदर है तो ये opioid receptor यदि स्टिमुलेट हो गया तो हमारे जो इमोशंस हैं उन इमोशनल बिहेवियर को ये कंट्रोल करता है। हमारी जो पेन परसेप्शन है, हम जो दर्द महसूस करते हैं उसका जो थ्रेशोल्ड है, उस थ्रेशोल्ड को ये अफेक्ट करेगा। उसी तरह से यदि सपोज करें कि कोई हमारा opioid receptor हाइपोथैलेमस में पाई जा रही है, तो ये हाइप-, ये opioid receptor हमारी जो एंडोक्राइन ग्लैंड की सिक्रीशंस हैं, उन एंडोक्राइन ग्लैंड के सिक्रीशंस को अफेक्ट करता है। यदि सपोज करें कि कोई ऐसा opioid receptors है जो spinal cord में पाया जा रहा है, तो वो opioid receptors स्टिमुलेट होगा तो हमारे बॉडी के अंदर जो एफरेंट नर्व्स हैं उन एफरेंट नर्व्स को अफेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे प्रश्न आ गया कि एक नया वर्ड आ गया एफरेंट नर्व्स, कि एफरेंट नर्व्स हम किसे कहेंगे। ये हमारे human anatomy and physiology chapter का टॉपिक है, फिर भी यहाँ पे हम थोड़ा सा रिवाइज करते हैं कि एफरेंट नर्व्स हम किसे कहते हैं।
हम सभी को मालूम है कि हमारे बॉडी के अंदर सेंसेशन है, वो सेंसेशन ऑर्गन से इन, जनरेट होती हैं और वो spinal cord से होता हुआ ब्रेन तक पहुंचती हैं। तो जिस नर्व के द्वारा ये इम्पल्स कंडक्ट हो रही हैं from the organ to the spinal cord और टू द ब्रेन, हम वैसे नर्व को नाम देंगे it is the efferent nerve, और इसको हम लोग सेंसरी नर्व भी कहते हैं। मीन्स ये सेंस, हमें सेंसेशन प्राप्त होता है इसके द्वारा कि बॉडी के किस पार्ट में क्या डेवलपमेंट हो रही है, कौन सी स्टिमुली वहाँ पे अवेलेबल है या प्रेजेंट है। फिर ब्रेन इस इम्पल्स के रिस्पॉन्स में अपनी तरफ से कोई ऑर्डर इशू करता है और वो ऑर्डर ब्रेन से वो जो कंडक्ट होगा वो इम्पल्स कंडक्ट होगा और वो इम्पल्स कंडक्ट होते हुए मसल्स तक पहुंचता है। तब हम लोग उस मसल्स का हम लोग नाम दिया, उसका हम लोग नाम देते हैं it is the efferent nerve, sorry afferent nerve fibres. Afferent nerve fibres का क्या मतलब हो गया कि वैसा नर्व जो नर्व मैसेज को कैरी कर रहा है, कहाँ से कैरी कर रहा है, तो from brain to the muscles. तो इस तरह के नर्व का एक और दूसरा नाम भी हम देते हैं, that is called motor nerves. तो जो हमारी opioid Receptors हैं, ये opioid Receptors जो spinal cord में पाई जाती हैं, वो opioid receptor मेनली हमारे नर्व फाइबर्स को अफेक्ट करती हैं। नर्व फाइबर्स के द्वारा जो पेनफुल स्टिमुली होंगी उसको ब्लॉक करेंगे। और लास्ट हमारा हो गया that is the brain cells या ब्रेन स्टेम। ब्रेन सेल्स या जो ब्रेन स्टेम है, ये ब्रेन स्टेम पे जो हमारे opioid Receptors पाई जाएंगी वो बॉडी के अलग-अलग सिस्टम को अफेक्ट करती हैं। जैसे कि जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसको वो चेंज करेंगी, बॉडी के अंदर जो स्टमक है उनके सिक्रेशंस को कंट्रोल करेंगी, वॉमिटिंग, नोजिया और ब्लड प्रेशर को भी ये opioid receptor कंट्रोल करता है। तो हम लोगों ने क्या स्टडी किया कि opioid Receptors ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स में पाई जाती हैं और उस पार्ट्स को जब ये स्टिमुलेट होंगी तो उस तरह का अपना फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगे। अब एक पॉइंट बच गया, that is the limbic lobe, कि जो सीएनएस का ब्रेन का लिम्बिक लोब है वहां पर जो opioid Receptors होंगी यदि वो स्टिमुलेट हो गई तो वो हमारे इमोशनल बिहेवियर को कंट्रोल करती हैं, लेकिन ये विसरल pain को या जो pain का सेंसेशन हो उस pain के सेंसेशन को कंट्रोल नहीं करेंगे। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ सारा इफेक्ट। सबसे पहला कौन सा हो गया हमारा, दैट इज द थैलेमस, और थैलेमस का काम क्या हो गया कि यदि यहाँ का opioid receptor स्टिमुलेट हो गया तो हमारे मूड को एलिवेट करेगा, हमारे मूड के पर बिहेवियर को चेंज करेगा और पेन परसेप्शंस को भी चेंज करेगा। यदि लिम्बिक रीजन का opioid receptors स्टिमुलेट हो रहा है तो वो सिर्फ हमारे मूड को चेंज करेगा, पेन परसेप्शंस को चेंज नहीं करेगा। लिम्बिक सिस्टम कहाँ है? Inside the brain. यदि जो हाइपोथैलेमस के अंदर opioid receptors हैं, ये opioid receptor स्टिमुलेट होंगी तो एंडोक्राइन ग्लैंड की जो सिक्रीशंस हैं उन सिक्रीशंस को अफेक्ट करेंगी। यदि वो spinal cord के अंदर जो opioid receptor है वो हमारी स्टिमुलेट हो गई तो जो सेंसरी नर्व्स हैं, मीन्स जो एफरेंट नर्व से पेन सेंसेशन मूव हो रही हैं, उन पेन सेंसेशन को कंट्रोल करेगा। और सबसे लास्ट हो गया that is the brain stem के स्टेम सेल्स या जो ब्रेन स्टेम के अंदर जो opioid receptors होंगी, जब वो receptors को ओपिऑइड कंबाइन करेगा तो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करेंगे, हमारे स्टमक को अफेक्ट करेंगे, हमारे जीआईटी को अफेक्ट करेंगे, हमारे वोमिटिंग को अफेक्ट करेंगे, नोजिया को अफेक्ट करेंगे, इवन जो आईज हैं उन आईज के ऊपर भी इनका अफेक्ट होगा। तो these are the effect of the opioid receptors present in the different part of the central nervous system. अब हम लोग एक एक करके स्टडी करेंगे। सपोज करें कि जो म्यू रिसेप्टर है वो म्यू रिसेप्टर स्टिमुलेट हो रहा है तो वहां पर क्या फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट प्रोड्यूस होगा। लेकिन उसको समझने से पहले हम लोग पहले ये जानते हैं कि जो Opium है या जो ओपिऑइड है उस ओपिऑइड का जनरल फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट क्या होता है। तो अभी तक हम लोगों ने क्या जाना कि ये opioid receptor हमारे सेंट्रल nervous system को अफेक्ट कर रही हैं, ये opioid receptor हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट कर रही हैं, ये opioid receptor हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को अफेक्ट कर रही हैं और इसके साथ साथ ये आइज को भी अफेक्ट कर रही हैं। मीन्स जो Opium है या जो opioids है उनका जो मेन इफेक्ट है वो इन फोर पार्ट्स में है, that is the central nervous system, respiratory system, digestive system and eyes. सबसे पहले सेंट्रल nervous system कि जो Opium है या जो ओपिऑइड है वो सेंट्रल nervous system पे अफेक्ट करके हमारे बॉडी के अंदर जो विसरल पेन होंगी उस विसरल पेन को किल करेंगे, मीन्स उस विसरल पेन को वो रिड्यूस करेंगे, उस विसरल पेन को वो कम करेंगे, ये सीडेशन प्रोड्यूस करेंगे और ये यूफोरिया प्रोड्यूस करेंगे। मैं, हमें उम्मीद है कि जो विसरल पेन है वो आपको पता होगा, जो सीडेशन इफेक्ट है वो भी आपको पता होगा, और जो यूफोरिक इफेक्ट है, हो सकता है ये यूफोरिया क्या होता है वो आपको मालूम न हो। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले हम देखते हैं कि यूफोरिया क्या होता है, यूफोरिया को हम कैसे डिफाइन करेंगे।
जब हमारी सेंट्रल nervous system स्टिमुलेट हो, हमारी ब्रेन स्टिमुलेट हो और हम इस कंडीशन में पहुंच जाएं कि हम अपने आप को बहुत ज़्यादा प्लीजेंट महसूस करें, हमारी जो प्लेजर लेवल है वो बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट हो जाए, हमें ऐसा महसूस हो कि हम एक तरह के हीरो हैं और हम कोई भी वर्क परफॉर्म कर सकते हैं, हम आकाश में उड़ रहे हैं, हम आकाश में स्विमिंग कर रहे हैं, तो जो इस तरह का इफेक्ट होता है तब हम उसे कहते हैं it is the euphoric effect. जो Opioids होती हैं वो Opioids यूफोरिक इफेक्ट भी प्रोड्यूस करती हैं। जब ये ओपिऑइड रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऊपर जो इफेक्ट करेंगे वो क्या होगा कि ये रेस्पिरेटरी सिस्टम को डिप्रेस करेंगे और कफिंग प्रोड्यूस करेंगे। मीन्स रेस्पिरेशन का रेट ऑफ रेस्पिरेशन कम हो जाएगा और कफिंग स्टार्ट हो जाएगी, ड्राई कफ स्टार्ट हो जाएगा। जहाँ तक जीआईटी की बात है तो जीआईटी के ऊपर सबसे पहले तो ये जो जीआईटी की सिक्रीशंस है, स्पेशली जो स्टमक के सिक्रीशंस हैं, उन सिक्रीशंस को ये डिक्रीज कर देंगे। जो हमारी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है उनकी जो टोन है उस टोन को वो इंक्रीज करेंगे। टोन को इंक्रीज करने का मतलब क्या हो गया कि जीआईटी के अंदर जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है इस पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट को ये कम करेंगे और जब पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कम हो जाएंगे तो जो जीआईटी है उसकी मोटिलिटी कम हो जाएंगी। मीन्स जो फूड है वो फूड ऊपर से नीचे आने की जो प्रोसेस होगा वो प्रोसेस स्लो हो जाएगा। नतीजा कि हमारे बॉडी में कॉन्स्टिपेशन डेवलप हो जाएंगे। और आइज़ के ऊपर कि आइज़ पे ये जो प्यूपिल की साइज़ है वो इस प्यूपिल के साइज़ को डिक्रीज़ कर देंगे। जो आई की जो प्यूपिल है उसके साइज़ को ये स्मॉल कर देंगी, आंखें हमारी छोटी-छोटी हो जाएंगी, पिन पॉइंट प्यूपिल डेवलप हो जाएंगे। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि जो Opioids हैं उस Opioids का हमारे बॉडी के ऊपर क्या फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट होता है। बहुत आसान है, सेंट्रल nervous system के द्वारा ये विसरल pain को किल करती हैं, सीडेशन प्रोड्यूस करती हैं और यूफोरिक कंडीशन स्टेट प्रोड्यूस करेंगी। रेस्पिरेटरी सिस्टम के द्वारा ये रेस्पिरेशन को डिप्रेस करती हैं और कफिंग प्रोड्यूस करेंगी, मीन्स एंटी टसिव के रूप में एक्ट करेंगी। जीआईटी के ऊपर ये एक्ट करेगी और वहाँ पर वो जीआईटी में जो स्टमक का सिक्रीशंस है उन सिक्रीशंस को ये कम कर देंगी। जीआईटी के अंदर जो उनका टोन है उसके टोन को इंक्रीज करेंगे, नतीजा पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कम हो जाएगा, जीआईटी की मोटिलिटी कम हो जाएगी और वहाँ पे कॉन्स्टिपेशन डेवलप हो जाएगा और जो आईज हैं उन आई की साइज छोटी हो जाएंगी। अब आइए अब हम लोग इन्हीं इफेक्ट को देखते हैं कि ये इफेक्ट हमारे किस opioid receptor के द्वारा प्रोड्यूस होता है और वो Opioid Receptors क्या-क्या इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं।
हम लोग जान चुके हैं कि हमारे बॉडी के अंदर जो opioid receptors हैं उनको हम लोगों ने फोर कैटेगरी में डिवाइड किया, फोर टाइप्स में डिवाइड किया और उनका नाम दिया गया, अ, mu receptor, kappa receptor, delta receptor and the sigma receptor. तो सबसे पहले जो सबसे पहला रिसेप्टर हमारी हम स्टडी करेंगे आज, that is the mu receptor या म्यू opioid receptor. ये जो म्यू रिसेप्टर है ये फर्दर हमारे बॉडी में टू टाइप्स की होती हैं। एक का हम लोग नाम देते हैं म्यू वन रिसेप्टर और दूसरे का हम लोग नाम देंगे म्यू टू रिसेप्टर। जब opioid analgesic mu one receptor के साथ कंबाइन करेंगी उस समय ये supra spinal analgesia effect produce करती हैं और जब ये म्यू टू रिसेप्टर के साथ कंबाइन करती हैं तब ये स्पाइनल एनाल्जेसिया इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगी। अब ये supra spinal analgesia and spinal analgesia क्या होता है इसके बारे में अभी हम लोग जानकारी हासिल कर लेंगे, लेकिन पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि म्यू वन रिसेप्टर और म्यू टू रिसेप्टर की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। हम सभी को मालूम है कि हमारे बॉडी के अंदर Opioids सिक्रीट की जाती हैं और उस Opioids का में का नाम है, एग्जाम्पल है, these are the endorphin, enkephalin and dynorphin. इनमें से जब हम एंडोर्फिन का क्लोज स्टडी करते हैं, क्लोज एनालिसिस करते हैं, तो ये पाते हैं कि एंडोर्फिन दो टाइप्स, थ्री टाइप्स की होती हैं, एंडोर्फिन थ्री टाइप्स की होती हैं और इनका नाम है endorphin one, endorphin two and beta endorphin. इसके ये जो एंडोर्फिन वन और एंडोर्फिन टू है इनकी एफिनिटी म्यू रिसेप्टर के साथ ज़्यादा होंगी, जबकि बीटा एंडोर्फिन, एंकेफेलिन और डाइनॉर्फिन की जो, अ, एफिनिटी है वो बीटा रिसेप्टर के साथ लो होती हैं, बीटा रिसेप्टर के साथ, सॉरी म्यू रिसेप्टर के साथ लो होंगी। मैं रिपीट कर रहा हूँ कि म्यू रिसेप्टर के साथ एफिनिटी एंडोर्फिन वन और एंडोर्फिन टू की हाई होगी, जबकि बीटा एंडोर्फिन, एंकेफेलिन और डाइमॉर्फिन का जो एफिनिटी होगा वो म्यू रिसेप्टर के साथ कम होगा, लो होगा। अब हम लोग ये जानेंगे कि जब opioid Analgesic इस बीटा रिसेप्टर के, सॉरी म्यू रिसेप्टर के साथ कंबाइन करेंगी तो ये क्या इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगी। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जब ये म्यू रिसेप्टर म्यू वन के साथ कंबाइन करती हैं तब ये supra spinal analgesia effect produce करती हैं। अब प्रश्न ये है कि सुप्रा एना-, स्पाइनल एनाल्जेसिया क्या होता है। देखें, जब हम डायग्राम सी एन एस का देखते हैं और वहाँ पे हमने ये देखा कि जो, अ, opioid receptors हैं वो सीएनएस के अंदर पाई जाती हैं। यदि opioid receptor वहाँ पाई जाए जो spinal cord से ऊपर है, मीन्स जो spinal cord के ऊपर का जो एरिया है यहाँ कोई opioid receptor पाया जा रहा है और वहाँ से वो Analgesic इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है, तब उसे कहेंगे it is the supra spinal analgesia. Supra means ऊपर, मीन्स spinal cord के ऊपर। यदि वो Analgesic इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है by combining with the mu receptor present in the spinal cord, उस कंडीशन में जो वहाँ एनाल्जेसिया इफेक्ट प्रोड्यूस होगा उसे हम लोग कहते हैं it is the spinal analgesia. Means opioid analgesic जब थैलेमस के अंदर के म्यू रिसेप्टर के साथ कंबाइन करेगा, जहाँ पे म्यू वन रिसेप्टर पाया जाएगा और वहाँ जो Analgesic इफेक्ट होगा उसे हम कहेंगे सुप्रा स्पाइनल एनाल्जेसिया। और जब opioid रिसेप्ट opioid analgesic mu receptor के साथ कंबाइन कर रहा है और कहाँ पे, तो इनसाइड द spinal cord, और वहाँ से वो Analgesic इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है, तो उसे कहेंगे it is the spinal analgesia. इसका मतलब कि spinal cord में जो म्यू रिसेप्टर है that is the mu two receptor, और थैलेमस के अंदर जो म्यू रिसेप्टर है that is the mu one receptor. अब जो म्यू वन रिसेप्टर जो हमारे स्टिमुलेट होंगे, म्यू वन रिसेप्टर के साथ जब opioid Analgesic कंबाइन करेगा तो सुप्रा एनाल्जेसिया के साथ और भी कुछ इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, जैसे वो सिडेशन इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा, यूफोरिक कंडीशन प्रोड्यूस करेगा, रेस्पिरेशन डिप्रेशन प्रोड्यूस करेगा, मियोसिस मीन्स जो आई होंगी, आई की जो साइज होगी, प्यूपिल की साइज होगी, वो प्यूपिल के साइज को छोटा करेगा और ये ड्रग डिपेंडेंस भी डेवलप करेगा। Drug dependence means person drug के लिए एडिक्शन प्रोड्यूस कर सकता है। तो these are the effect of opioid analgesic after combining with the mu one receptor. जब ये म्यू टू रिसेप्टर के साथ कंबाइन कर रहा है, सपोज करें कि Opioid Analgesic ने म्यू टू रिसेप्टर के साथ कंबाइन किया जो कि spinal cord के अंदर है, उस कंडीशन में ये स्पाइनल एनाल्जेसिया प्रोड्यूस करेगा, यहाँ भी रेस्पिरेटरी डिप्रेशन प्रोड्यूस करेगा, उसके साथ साथ वो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के सिक्रीशन को कम करेगा, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल के, के टोन को, जीआईटी की जो टोन है उस टोन को वो इंक्रीज करेगा। नतीजा जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है वो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कम हो जाएंगी, जीआईटी की मोटिलिटी कम हो जाएंगी और वो कॉन्स्टिपेशन प्रोड्यूस करेगा। तो these are the effect of opioid analgesic after combining with the mu receptor, that is the mu one receptor and the mu two receptor.
अब इसे हम लोग शॉर्ट में देखते हैं। कंबाइन इफेक्ट क्या हो गया कि जब म्यू रिसेप्टर के साथ opioid Analgesic कंबाइन करेगा तो क्या क्या इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा। सबसे पहले वो Analgesic इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा, दूसरा जो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन है वो इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा, जीआईटी के टोन को इंक्रीज कर देगा, जीआईटी के टोन इंक्रीज होने से जीआईटी की जो मोटिलिटी है वो मोटिलिटी कम हो जाएगी, जीआईटी के अंदर सिक्रीशंस कम हो जाएंगे, स्टमक में सिक्रीशन कम हो जाएगा, नतीजा कॉन्स्टिपेशन होगा। प्यूपिल की साइज है, आई की जो साइज है वो साइज हमारी स्मॉल हो जाएंगी, सिडेशन प्रोड्यूस करेगा और यूफोरिक कंडीशन प्रोड्यूस करेगा। तो this is the euphoric condition, this is the euphoric condition. और इस तरह से हम लोगों ने अभी तक ये जाना कि opioid Analgesic का क्या इफेक्ट होगा ऑन the mu receptor. और सबसे जो डेंजरस इफेक्ट है that is the it cause the physical dependence, means हम कुछ समय के बाद उसके ऊपर डिपेंडेंट हो जाएंगे Opioids के ऊपर और हमें बार बार Opioids लेने की इच्छा डेवलप होंगी। दूसरा opioid receptor है that is the kappa receptor. Kappa receptor भी दो टाइप्स की होती हैं, एक को कहेंगे हम लोग K one receptor means kappa one receptor and kappa two receptor. Opioid analgesic जब kappa receptor के साथ कंबाइन करती हैं तो वहाँ पर मेनली ये एनेस्थेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं, एनेस्थेसिया की जैसा इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगी। क्या हमने स्टडी किया कि म्यू के साथ कंबाइन करके ये Analgesic इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं, जबकि kappa receptor के साथ कंबाइन करने के बाद opioid analgesic anaesthetic effect produce करेंगी। ये एनेस्थेटिक इफेक्ट को भी हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, that is the spinal anaesthesia and supra spinal anaesthesia. अब आप समझ गए होंगे कि हम स्पाइनल एनेस्थीसिया किसे कहेंगे और सुप्रा स्पाइनल एनेस्थीसिया किसे कहेंगे। इसके अलावा ये opioid Analgesic दूसरे इफेक्ट भी प्रोड्यूस करेंगी, like analgesic effect, respiratory depression, pupil size के छोटा करना, हैलुसिनेशन एंड डिस्फोरिया। अब यहाँ पर एक प्रश्न आ गया, that is the dysphoria. Dysphoria के अलावा या सिडेशन और फिजिकल डिपेंडेंस भी प्रोड्यूस करती हैं। यहाँ पे दो चीज़ें एडिशनल आ रही हैं, that is the hallucination and dysphoria. Dysphoria का मतलब हो गया just opposite to euphoria. Euphoria में क्या हमने कहा कि हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाएंगे, और डिस्फोरिया में क्या हमने कहा कि हम डिप्रेशन में चले जाएंगे, डिप्रेस कंडीशन में आ जाएंगे, तो that is called the dysphoria. और इसके साथ वो फिजिकल डिपेंडेंस भी प्रोड्यूस करता है। kappa receptor के बाद जो थर्ड रिसेप्टर है that is the delta receptor. और जब delta receptor के साथ opioid Analgesic कंबाइन करेगा तो वहाँ पर वो स्पाइनल एनाल्जेसिया इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। लेकिन यहाँ पे जो डिफरेंस है that is the it combined with the myenteric plexus. जो मायेंट्रिक प्लेक्सस है ये हमारे जीआईटी के अंदर पाई जाती हैं और जीआईटी के अंदर पाई जाने से जो जीआईटी के अंदर जब, जब ये मायेंट्रिक प्लेक्सस को ब्लॉक स्टिमुलेट करेगा तो वो जीआईटी के पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट को डिक्रीज करेगा और जब पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट डिक्रीज होगा तो उस कंडीशन में ये कॉन्स्टिपेशन प्रोड्यूस करेंगे। जो delta, अ, रिसेप्टर लिम्बिक रीजन में पाई जाएंगे और जब वहाँ पर वो opioid receptor कंबाइन करेगा तो उस कंडीशन में वो इमोशनल बिहेवियर को चेंज करेगा और रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी प्रोड्यूस कर सकता है। और सबसे लास्ट हुआ that is the sigma receptor. Sigma receptor non selective है, मीन्स ये किसी भी कंपाउंड के साथ कंबाइन कर सकती हैं, मीन्स ये ओपिऑइड के साथ भी कंबाइन कर सकती हैं और जो नॉन opioids हैं उनके साथ भी कंबाइन करेंगी। और सिग्मा रिसेप्टर के साथ जब ये कोई भी कॉम्बिनेशन होता है तो यूजुअली वहाँ पे वो हैल्यूसिनेशन प्रोड्यूस करते हैं, वहाँ पे टैकीकार्डिया प्रोड्यूस करेंगे। जो प्यूपिल का साइज होगा उस प्यूपिल के साइज को ये डिक्रीज करेंगे और ये साइकोमाइमेटिक इफेक्ट भी प्रोड्यूस करता है। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि जो, अ, opioid receptors हैं वो कितने टाइप्स की होती हैं और वो अपना क्या-क्या इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये टॉपिक सारा क्लियर हो गया होगा। फिर भी यदि कोई डाउट है तो आप प्रश्न जरूर लिखें, अपने क्वेश्चंस को कमेंट बॉक्स में लिखें। मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। Thanks a lot for remaining with me for a such a long duration. Thanks a lot once again.